दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम M A first year history के थर्ड पेपर के लिए आप लोगों को most important question and answer बताएंगे। इससे पहले हमने फर्स्ट पेपर के लिए और सेकंड पेपर के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर करा दिए हैं और जो आपका फोर्थ पेपर बचा है उसके लिए भी जल्दी ही करा देंगे। अब आपके फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ सभी की वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर इन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे m.a 1st year history के थर्ड पेपर की। थर्ड जो पेपर है आपका उसका नाम है Indian National Movement, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। तो थर्ड पेपर में से आपके एग्ज़ाम के लिए कौन-कौन से क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, चलिए आपको बताते हैं। पहला जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो आपके सामने स्क्रीन पर है। क्वेश्चन का मोस्ट नाम ये है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के कारणों की विवेचना कीजिए। ये मोस्ट नेम है, बाकी किसी भी नेम से पूछा जा सकता है। क्वेश्चन को आपको समझना है। अब क्वेश्चन का आंसर आपके सामने स्क्रीन पर है, आप लोग यहाँ पर देख लें, पढ़ लें। तो इतिहास में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का वर्ष अपना विशेष महत्व रखता है। बाकी आप लोग देख लें क्वेश्चन का आंसर। ये यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी क्रांति के कुछ कारण दिए गए हैं। यहाँ पर ये कारण है राजनीतिक कारण, सैनिक कारण, आर्थिक कारण, धार्मिक कारण और सामाजिक कारण। तो सभी कारण आपको नंबर बाई नंबर मिल जाएंगे, आप लोग स्क्रीन पर इन्हें देख सकते हैं। मैं आप लोगों को सही से आंसर दिखा देता हूँ, आप लोगों के सामने पूरे पूरे आंसर हैं। आप लोग अब इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये आपके सामने धार्मिक कारण है तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब ये आपके सामने सैनिक कारण है और ये सामाजिक कारण है, आप लोग इनका भी स्क्रीनशॉट ले लो। अब इस पेज पर आपके आर्थिक कारण दिए गए हैं कुछ, और ये अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह की प्रकृति क्या थी ये आपको यहाँ पर दी गई है। इस पेज का भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें, पूरा आंसर आपको क्वेश्चन का मिल जाएगा। कुछ आंसर क्वेश्चन का आपके सामने स्क्रीन पर है, इसका भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब जो आपका अगला मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है, अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जन्म के लिए उत्तरदायी तत्वों का विवेचन कीजिए। उन कारणों का उल्लेख कीजिए जिनके भा-, कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जन्म हुआ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कैसे हुई थी इसके बारे में आपको डिटेल से बताना है। तो यहाँ से इसका आंसर स्टार्ट होता है। तो क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ से दिया गया है, भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारण। तो पहला कारण दिया गया है सामाजिक एवं धार्मिक आंदोलन, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके बाद आगे आपको कुछ और पॉइंट दिए गए हैं, ये आपका आंसर है, ये पूरे पेज पर आपका आंसर है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
और इसके आगे का आंसर आपके सामने स्क्रीन पर ही आपको पॉइंट दिए गए हैं, नौकरियों में भेदभाव, जातीय भेदभाव, भारत का आर्थिक शोषण, भारत का आर्थिक शोषण ये रहा, और ये है आपका भारतीय समाचार पत्र और साहित्य और विश्व के क्रांतिकारी आंदोलन। तो इस पेज का भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें, काफ़ी अच्छा आंसर है, काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है। और बाकी इससे आगे का आंसर ये है, आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें। और अब आपके सामने है अगला मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है, सन 1942 ईस्वी के भारत छोड़ो आंदोलन के स्वरूप एवं कारणों का परीक्षण कीजिए, या फिर सन 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के महत्व का मूल्यांकन कीजिए। किसी भी नाम से आपसे पूछा जा सकता है। क्वेश्चन का जो आंसर है वो आप लोगों के सामने स्क्रीन पर है, यहाँ पर आप लोग देख लें, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो ये है भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ होने के कारण। पहला कारण है क्रिप्स मिशन की असफलता, दूसरा कारण है बर्मा में भारतीयों के साथ अमानुषिक व्यवहार, पूर्वी बंगाल में भय और आतंक का वातावरण। और बाकी इसका जो आंसर है वो आपके सामने स्क्रीन पर, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें। और आंदोलन की पृष्ठभूमि क्या रही थी वो भी आप लोग यहाँ पर देख लें, वो भी इसका भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें। और बाकी भारत छोड़ो आंदोलन के असफल होने के क्या कारण रहे थे वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और अगला मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, मुस्लिम सांप्रदायिकता को 1906 से 1940 ईस्वी तक किन किन अवस्थाओं से गुजरना पड़ा, या फिर भारत में मुस्लिम सांप्रदायिकता का प्रारंभ कैसे किया गया, इसके लिए अंग्रेज शासक कहाँ तक उत्तरदायी थे। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन का कुछ आंसर आपके सामने स्क्रीन पर है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उससे आगे का ये आंसर है और उसके बाद में आप लोगों का आंसर यहाँ से स्टार्ट होता है। उसके बाद में आप लोगों का ये आंसर है, आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें। और उसके आगे आपका ये आंसर है, आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें। मैं आप लोगों का आंसर इसलिए दिखा रहा हूँ जिससे कि आप लोग आंसर को पढ़ लें। ज़्यादातर लोग आपको केवल क्वेश्चन क्वेश्चन बताते हैं, मैं आप लोगों को क्वेश्चन आंसर दोनों दिखा रहा हूँ, तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेते रहें सभी आंसर का। अब आपके सामने स्क्रीन पर है अगला मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है, असहयोग आंदोलन की विचारधारा तथा कार्यक्रम का संक्षिप्त उल्लेख कीजिए, वह क्यों सफल नहीं हो सका। असहयोग आंदोलन की असफलता के कारण लिखिए, इस नाम से भी पूछा जा सकता है। क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपके सामने स्क्रीन पर है। और बाकी असहयोग आंदोलन प्रारंभ होने के कारण ये हैं, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेने क्यों प्रारंभ हुआ था। और इसके आगे का आंसर आपके सामने स्क्रीन पर ये है, आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर इसके आगे आपका ये आंसर है और अब ये हैं आपके असहयोग आंदोलन की असफलता के कारण, आप लोग यहाँ पर देख लें, इसका भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें। असहयोग आंदोलन के परिणाम, क्या क्या परिणाम रहे थे वो आपके सामने स्क्रीन पर है, इसका भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और एक और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन ये है, भारत विभाजन के कारण बताइए, क्या यह अनिवार्य था, या फिर भारत विभाजन के लिए उत्तरदायी कारणों की विवेचना कीजिए। काफ़ी ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये आपके एग्जाम के लिए है। क्वेश्चन का जो आंसर है वो ये है, पाकिस्तान आंदोलन के उदय कारण, ये आपके उदय कारण है। निर्वाचनों में लीग को आशा के अनुकूल सफलता प्राप्त न होना, संयुक्त मंत्रिमंडल न बनने से निराशा, हिंदू सांप्रदायिकता का दूषित प्रभाव, कांग्रेस का जनसंपर्क आंदोलन। आप इस पूरे पेज के आंसर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद में आपका आंसर यहाँ से स्टार्ट होता है, आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें। और इसके बाद में आप लोगों का आंसर ये है, आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर इसके बाद में आपका आंसर ये है, आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें। और बाकी आगे का आंसर ये है, मैंने आपको पूरा आंसर दिखा दिया है, पूरे पूरे मैंने आंसर आपको दिखा दिए हैं, तो आप लोग पूरे आंसर का स्क्रीनशॉट ले लिया करें और इसको पढ़ लें। और एक और जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है, वे कौन सी परिस्थितियाँ थी जिनमें भारत में सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ? गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन क्यों प्रारंभ किया, इसका महत्व बताइए। किसी भी नाम से पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपके एग्जाम के लिए है। क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपके सामने स्क्रीन पर है, आप लोग यहाँ पर इसका आंसर देख लें। तो इस क्वेश्चन का ही पूरा आंसर आपको मिल जाएगा। और बाकी आप लोग पूरा आंसर को अच्छी तरह से पढ़ने के लिए आप लोग इस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आपको टेलीग्राम में जाना है। टेलीग्राम का जो लिंक है आपको वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और सबसे नीचे मिलेगा। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे और वहाँ पर सबसे नीचे पहुँचेंगे, वहाँ पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, आप लोग उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में आप लोग टेलीग्राम चैनल पर पहुँच जाएंगे। और पहुँचने के बाद में आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेंगे और ज्वाइन करने के बाद में आप लोग पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे। तो ये सारे क्वेश्चन आपके पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग इन क्वेश्चनों को टिक कर लें और मैंने आपको आंसर ही बता दिए हैं, इन इन आंसरों को भी आप लोग पढ़ सकते हैं। तो अगर आप लोग ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें इस वीडियो को। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको हमारे इस चैनल के माध्यम से इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें।